Rajasthan में विधानसभा चुनाव में जहां पिछले 30 सालों से परिवर्तन की परिपाटी चली आ रही है, वहीं लोकसभा चुनाव में पिछले 2 बार से बीजेपी का ही बोलबाला है। 2024 में मोदी लहर में प्रदेश की 25 की 25 सीटों पर जीत हासिल करने वाली बीजेपी ने 2019 में भी अपने प्रदर्शन को रिपीट करते हुए कांग्रेस का खाता भी नहीं खुलने दिया। 2024 में बीजेपी जहां प्रदेश में हैट्रिक लगाने की जुगत में है, वहीं कांग्रेस प्रदेश के अन्य दलों के साथ मिलकर चुनाव लड़ने पर विचार कर रही है। कांग्रेस ने फिलहाल 10 सीटों पर नामों का ऐलान कर दिया है, लेकिन माना जा रहा है कि कांग्रेस बची सीटों पर अन्य दलों के साथ गठबंधन का मन बना रही है। लेकिन इसी बीच कांग्रेस के लिए बुरी खबर ये है कि BSP ने प्रदेश की 2 सीटों पर उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर दिया है। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री Mayawati की पार्टी BSP इस बार लोकसभा चुनाव में अकेले ही चुनावी मैदान में उतर रही है। BSP ने 12 मार्च को यूपी की 4 लोकसभा सीटों से अपने प्रत्याशियों की घोषणा की थी। अब बसपा ने Rajasthan की 2 लोकसभा सीट से भी प्रत्याशी उतार दिए हैं। जिन 2 सीटों पर BSP ने उम्मीदवारों का ऐलान किया है वो सीटें हैं अलवर और श्री गंगानगर। बसपा ने अलवर से फजल हुसैन और श्री गंगानगर सीट से देवकरण नायक को चुनावी मैदान में उतारा है। आपको बता दें कि बसपा ने Rajasthan के विधानसभा चुनाव में भी अपने उम्मीदवार उतारे थे, जहां उसे 2 सीटों पर जीत भी मिली थी। सादुलपुर और बाड़ी विधानसभा सीट से बसपा के उम्मीदवार मनोज कुमार और जयवंत सिंह गुर्जर चुनाव जीतकर विधायक बने हैं। अगर प्रदेश के पिछले कुछ विधानसभा चुनाव पर नजर डालें तो BSP 2 बार प्रदेश की तीसरी बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। एक बार 2008 में तो दूसरी बार 2018 में, जब BSP के 6-6 विधायक चुनकर विधानसभा पहुंचे थे। मगर दोनों ही बार BSP के टिकट पर चुनाव जीतने वाले विधायक कांग्रेस में शामिल हो गए थे और उनका नेतृत्व किया था राजेंद्र सिंह गुढ़ा ने। माना जा रहा है कि BSP Rajasthan में 10 से 15 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार सकती है। अब कांग्रेस को कहा जा रहा है कि इससे बीजेपी की हैट्रिक रोकने में मुश्किल हो सकती है।